हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का CHAMPIONSOFGA YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ स्वास्थ्य एवं पोषण से संबंधित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। ओके, तो आज के इस वीडियो में टोटल 100 क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं और ये सारे क्वेश्चंस बहुविकल्पी है और इस पूरे वीडियो की Pdf file भी आपको मिल जाएगी जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। ओके, तो इसके मैं दो वीडियो लेके आऊँगा, स्वास्थ्य एवं पोषण यानी कि Healt and nutritions के, तो ये इसका पार्ट 1 है। ओके, तो अगर आप इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि रोज़ के नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ठीक है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। ठीक है, तो इस पूरे वीडियो में 100 प्रश्न होंगे और उसके बाद जो पार्ट 2 आएगा उसमें भी लगभग मैं सौ एक सौ पंद्रह क्वेश्चन कवर करूंगा, तो वो पार्ट 2 में आएगा। तो पहले आप पार्ट 1 देखिए, उसके बाद आप पार्ट 2 को देखिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये और ये संविदा वर्ग 1 और 2 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, स्वास्थ्य एवं पोषण। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, भोजन का एक प्रमुख अंग इनमें से कौन सा है? तो स्टार्च, ग्लूकोज और Carbohydrate और सेलुलोज। तो एक्चुअली इसमें जो भोजन का एक प्रमुख अंग है वो है आपका carbohydrate. Okay, so question number first का आपका आंसर होगा Carbohydrate. मैं आपको बता दूं कि ग्लूकोज, स्टार्च और सेलुलोज ये जो तीनों है ये इसी कैटेगरी में आते हैं, यानी कि तीनों ही जो है ये Carbohydrate है। तो भोजन का एक जो प्रमुख अंग होगा वो होगा हमारा Carbohydrate. ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन यानी कि फ्यूल का कार्य करता है? तो Protein, विटामिन, Carbohydrate और जल में से एक्चुअली जो Carbohydrate होता है वो मानव के शरीर में ईंधन यानी कि एक फ्यूल की तरह कार्य करता है। और मैं आपको बता दूं कि कार्बोहाइड्रेट्स किसे कहते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट्स एक्चुअली ऐसे पदार्थ होते हैं जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनते हैं। ऐसे पदार्थों को हम Carbohydrate के नाम से जानते हैं। ठीक है, और अगर स्वाद की दृष्टि से देखें तो Carbohydrate जो होते हैं ये स्वाद में मीठे होते हैं और Carbohydrate का जो सामान्य सूत्र होता है वो होता है C X H two O whole Y, C X H two O whole Y, ये Carbohydrate का सामान्य सूत्र है। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? तो एक्चुअली जो हमारे कैप्सूल्स होते हैं उसका जो आवरण होता है वो स्टार्च का बना होता है। सो क्वेश्चन नंबर थर्ड का हमारा आंसर हो जाएगा स्टार्च। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, शहद का प्रमुख घटक कौन सा है? एक्चुअली जो हनी होता है, जो शहद होता है, तो उसका प्रमुख जो कंपोजिशन है वो क्या होता है? वो होता है फ्रक्टोज। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा फ्रक्टोज। ठीक है, शहद का प्रमुख घटक होता है फ्रक्टोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? तो तत्काल एनर्जी जो हमको प्रोवाइड करवाती है तो ये शर्करा है एक्चुअली ग्लूकोज, और ग्लूकोज का फार्मूला होता है C six H twelve O six. Okay, तो ग्लूकोज जो है ये हमारे शरीर को तत्काल ऊर्जा की उपलब्धता करवाता है और ग्लूकोज जो एक प्रकार का Carbohydrate है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, शहद में मुख्यतः क्या होता है? तो शहद के अंदर जो मुख्य चीज़ होती है वो होती है Carbohydrate. ओके, तो शहद में मुख्यतः होता है Carbohydrate. अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान कौन करता है? तो सबसे ज़्यादा जो ऊर्जा है, यानी कि हमारे शरीर का अगर हम देखा देखा जाए तो 60 परसेंट एनर्जी की जो पूर्ति है वो कार्बोहाइड्रेट करता है। तो सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करने वाला जो यौगिक है वो है हमारा कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट की बात आई है तो मैं आपको बता दूं, एक रासायनिक दृष्टि से अगर हम कार्बोहाइड्रेट की परिभाषा की बात करें तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होता है, ओके। तो कार्बोहाइड्रेट की रासायनिक परिभाषा अगर आपसे पूछे तो वो होगा कार्बोहाइड्रेट्स पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह संग्रह कहाँ होता है? तो मानव शरीर में जो कार्बोहाइड्रेट है वो अगर हम संग्रह की बात करें तो वो होता है ग्लाइकोजन में, ओके। तो हमारे शरीर में ग्लाइकोजन जो है वो संचित भोज्य पदार्थ के रूप में होता है। तो हमारे शरीर के अंदर कार्बोहाइड्रेट का जो स्टोरेज है वो ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ठीक है। तो जब भी हमको आवश्यकता पड़ती है तो ग्लाइकोजन का ऑक्सीडेशन हो जाता है और ऑक्सीडेशन के फलस्वरूप जो है वो ग्लूकोज बन जाता है, ठीक है। तो संचित भोज्य पदार्थ जो है हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट जो संचित होता है वो होता है ग्लाइकोजन के रूप में। अगला क्वेश्चन है, एथलीट्स जो एथलेटिक्स खिलाड़ी होते हैं उनको निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? तो इनको अगर फटाफट ऊर्जा चाहिए तो मैंने आपको ऊपर ही बताया कि सर्वाधिक ऊर्जा जो प्रदान होती है वो कार्बोहाइड्रेट्स के द्वारा होती है, ओके। तो एथलेटिक्स वगैरह जो होते हैं, जो खिलाड़ी होते हैं, उनको ऊर्जा की आवश्यकता ज़्यादा होती है तो वो ग्लूकोज के रूप में कार्बोहाइड्रेट का उपयोग शरीर को ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करते हैं। दसवें नंबर का क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है हमारा। लंबे समय तक अगर हम कठोर शारीरिक कार्य कर रहे हैं तो हमारे मांसपेशियों में थकान का अनुभव किसके कारण होता है? तो एक्चुअली जो थकान का जो हमको अनुभव होता है वो होता है ग्लूकोज के अवक्षय के कारण, ओके। यानी कि ग्लूकोज की मात्रा जो है हमारे शरीर में घट जाती है, इसलिए हमको थकान का अनुभव होता है। तो इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान समझिएगा आप। ग्लूकोज का अवक्षय यानी कि ग्लूकोज का नष्ट अगर होना है, नष्ट अगर हो जाता है, ग्लूकोज कम हो जाता है तो हमको थकान का अनुभव होता है और ग्लूकोज के अवक्षय के कारण लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो लैक्टिक एसिड और ग्लूकोज, तो यहाँ पे ग्लूकोज का संचय लिखा हुआ है तो संचय से नहीं होता है, है ना। तो ग्लूकोज का जब अवक्षय होता है तो लैक्टिक एसिड का निर्माण हो जाता है और हमारे शरीर को जो है वो मांसपेशियों को थकान का अनुभव होता है। तो लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान का अनुभव होने का कारण है ग्लूकोज का अवक्षय होना। तो जब हम ग्लूकोज की आवश्यकता की पूर्ति कर लेंगे तो हमारी जो मांसपेशियां हैं वो पुनः कार्य करने लग जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्ति व्यक्त किया जाता है, यानी कि जो हमारा ब्लड का जो लेवल है वो किस में व्यक्त किया जाता है, वो किया जाता है मिलीग्राम में, तो मिलीग्राम के प्रति डेसीलीटर में।
Protein बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? तो एक्चुअली ये होती है बीस अमीनो अम्ल, इनको हम आवश्यक अमीनो अम्ल भी बोलते हैं। तो Protein का निर्माण करने के लिए बीस अमीनो अम्लों की आवश्यकता होती है। तो मैं आपको बता दूं कि अमीनो अम्ल जो होते हैं ना, ये Protein की क्रियात्मक इकाई है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Protein किससे मिलकर बनते हैं, तो Protein जो है वो अमीनो अम्ल से मिलकर बनते हैं। और बहुत सारे अमीनो एसिड जो होते हैं वो आपस में एक बॉन्ड होता है जिसको हम बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। तो पेप्टाइड बॉन्ड जो है वो दो अमीनो अम्लों को जोड़ता है और Protein का निर्माण करता है। तो क्वेश्चन कई तरीके से पूछा जा सकता है, Protein की क्रियात्मक इकाई कौन है, तो वो है अमीनो अम्ल। और अगर आपसे पूछ ले कि अमीनो अम्लों को जोड़ने का काम कौन करता है, तो अमीनो अम्लों को जोड़ने का काम करता है पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो हमारे शरीर के अंदर जो टिश्यू है यानी कि ऊतक का जो निर्माण होता है वो होता है Protein के द्वारा, ओके। और वो भी मैंने आपको बताया कि Protein की क्रियात्मक इकाई जो है वो क्या है आपकी अमीनो अम्ल। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि Protein को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? तो Protein से हमारे शरीर का निर्माण होता है। तो ये हमारे शरीर में न तो ऊर्जा प्रदान करते हैं, न ही स्थूलता वर्धक होते हैं और न ही ये विनायम, विनियामक होते हैं। तो एक्चुअली ये हमारे शरीर का निर्माण करने वाला आवश्यक पदार्थ है Protein. और आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Protein जो है वो क्या होते हैं, तो ये एक्चुअली एंजाइम होते हैं। और अगर आपसे उल्टा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं, तो एंजाइम मूल रूप से जो है वो Protein है, यानी कि सारे एंजाइम जो है वो Protein के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है? तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया कि हमारे शरीर के अंदर भी कुछ उत्प्रेरक होते हैं जिनको हम जैविक उत्प्रेरक बोलते हैं, जीव उत्प्रेरक। तो हमारे शरीर के अंदर उत्प्रेरक का जो कार्य करता है वो करता है एंजाइम। तो जैविक सिस्टम में बहुत सारी ऐसी रासायनिक प्रक्रिया होती है जिनको तीव्र करने के लिए हम एंजाइम का उपयोग करते हैं और ये सजीव भाग होते हैं एंजाइम, ठीक है। और सारे एंजाइम जो है मैंने बताया आपको Protein के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अल्फा केराटिन एक Protein है जो एक्चुअली क्या है? तो अल्फा केराटिन कहाँ उपस्थित होता है, सीधा सा आपसे कहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो अल्फा केराटिन जो है ना ये त्वचा में उपस्थित होता है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो ये हमारे सत्रह क्वेश्चन हो गए हैं। अब हम बात करेंगे एटीन नंबर के क्वेश्चन की, ओके। आपसे यहाँ पर पूछा गया है सोयाबीन में Protein का प्रतिशत कितना होता है? तो सोयाबीन के अंदर जो Protein होता है वो होता है आपका फोर्टी टू परसेंट, बयालीस प्रतिशत जो है वो सोयाबीन के अंदर Protein पाया जाता है। तो यहाँ पे सोयाबीन की बात आई है तो मैं आपको बता दूं, सोयाबीन जो है ये एक प्रकार की खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है, ओके। और ये एक द्विबीजपत्री पौधे का भी उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, किसमें Protein नहीं पाया जाता है? तो एक्चुअली जो चावल होता है ना, इसके अंदर Protein नहीं पाया जाता, राइस। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसमें Protein का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? तो Protein का जो सबसे अधिक स्रोत है वो है सोयाबीन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाकाहारी अधिकतम Protein पाते हैं। तो एक्चुअली शाकाहारी होते हैं वो अधिकतर Protein उनको काई से प्राप्त होता है? तो वो उनको दाल से प्राप्त होता है। सबसे अधिक Protein कहाँ पाई जाती है? तो सबसे अधिक Protein अगेन वही आंसर इसका सोयाबीन में होती है। मानव शरीर में वसा जमा होती है किस रूप में? तो हमारे शरीर के अंदर जो फैट्स यानी कि जो वसा है उसका जो जमा होता है वो वसी ऊतक में होता है। ओके, मानव शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान वसा निम्नलिखित में से किसके अवरुद्ध अवरोधक का काम करती है? तो ये हमारे जो शरीर की ऊष्मा का क्षय रोकती है। ओके, तो मानव शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान जो वसा है वो ऊष्मा का क्षय जो है वो रोकती है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि ऊंट बिना पानी के कुछ दिनों तक मरुस्थल में रह सकता है, वह ऐसा क्यों कर पाता है? तो एक्चुअली उसकी जो कुबड़ होती है ना, उसमें वह कुछ वसा यानी कि चिकनाई को इकट्ठा करके रखता है। तो एक्चुअली उसमें भी वो ग्लाइकोजन के रूप में ऊर्जा संचित रहती है, तो वो उस वसा का वो ऑक्सीकरण कर करके ऊर्जा प्राप्त करता रहता है। तो अपनी कुबड़ में जमा किए गए चिकनाई युक्त पदार्थ वसा का प्रयोग करके वह कुछ दिनों तक मरुस्थल में बिना खाए पिए भी रह सकता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नांकित भोजन में से किसमें प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो ये ऊर्जा प्राप्त होती है हमको वसा में। ओके, तो वसा के अंतर्गत जो है वो सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, विटामिन शब्द, क्वेश्चन बड़े ध्यान समझिएगा आप, विटामिन शब्द का सबसे पहले प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था फंक ने। ओके, तो ये तो काफी आसान सा प्रश्न है। निम्नलिखित में से यौगिक के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? तो सहायक आहार कारक जो कारक है आपका, मैंने कि हेल्पिंग फूड फैक्टर जो है आपका यहाँ पे सहायक आहार कारक, तो ये हम कहेंगे विटामिन्स को। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 28 का आपका आंसर हो जाएगा विटामिन जो है वो सहायक आहार कारक के नाम से जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? तो रक्षात्मक पदार्थ के अंतर्गत जो आते हैं वो आपके रहेंगे विटामिन। ओके, और विटामिन का आविष्कार जो भी मैंने आपको बताया फंक ने किया था, तो विटामिन जो एक रक्षात्मक पदार्थ के नाम से जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से किस विटामिन, किसमें विटामिन ए जो है वो सबसे ज़्यादा होता है? तो विटामिन ए जो है वो सबसे ज़्यादा होता है गाजर में, कैरोट्स में। ओके, और मैं आपको बता दूं विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल, और विटामिन ए की कमी से जो रोग होता है वो होता है नाइट ब्लाइंडनेस। ओके, यानी कि रतौंधी। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है, मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ संचित होता है, यानी कि विटामिन ए का भंडारण कहाँ होता है? तो ये होता है यकृत यानी कि लीवर में। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? मैंने अभी बताया आपको, रतौंधी होता है, और विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो रेटिनॉल है।
निम्नलिखित में से कौन सा एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है, यानी कि विटामिन ए सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाएगा? तो वो तो ऊपर मैंने आपको बताया गाजर में तो सर्वाधिक होता है, लेकिन जो दिए गए ऑप्शन है इसमें आम यानी कि मैंगो में विटामिन सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे गाजर तो है नहीं, तो दिए गए ऑप्शन में से आम में विटामिन ए जो है इन सब में ज़्यादा होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, थायमीन क्या है एक्चुअली? तो थायमीन एक रासायनिक नाम है, ठीक है। तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है थायमीन, और ये बी वन जो है इसका रासायनिक नाम होता है थायमीन, और बी से बेरी बेरी रोग होता है। निम्नलिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट नाम की जो धातु है, कोबाल्ट का परमाणु क्रमांक होता है एक्चुअली अट्ठाईस, ओके। तो विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है उसमें कोबाल्ट धातु भी पाई जाती है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है, शुष्का शिक्षोप का मनुष्य में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है एक्चुअली विटामिन, इसको हम यहाँ पे विटामिन ए भी दे रखा है, डी भी दे रखा है और सी भी है, सारे ऑप्शन है इसमें, ओके। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा विटामिन ए, यानी कि विटामिन ए की कमी से हमको शुष्का शिक्षोप का मनुष्य में प्रकोप जो है वो होता है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन ए। अगला क्वेश्चन है साइनोकोबालामिन क्या है? तो इसका विटामिन बी ट्वेल्व का ही रासायनिक नाम जो है वो है साइनोकोबालामिन, ओके। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा आपका। अड़तीस नंबर का प्रश्न है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को यानी कि हमारी जो स्किन है उसको स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है, वह एक्चुअली कौन सा है? तो जितने भी खट्टे फल यानी कि जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं उसमें विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी का सबसे अच्छा उत्तम स्रोत कौन सा है? तो यह आंवला है, और आंवले का जो बोटनिकल नेम है वो एम्बलू, एम्बलुका ऑफिसिनेलिस है, ओके। तो आंवले में सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में रक्त आ जाता है? ओके, तो विटामिन सी जो है इससे मसूड़ों में रक्त आ जाता है और इस रोग को हम पायरिया भी कहते हैं, ओके। और विटामिन सी का अगर आपसे रासायनिक नाम पूछे तो इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। ये यहाँ पे पूछ लिया गया अगले क्वेश्चन में, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है? यानी कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो हमारे शरीर के अंदर संचित नहीं होता है, ओके। तो विटामिन डी जो है ना, ये हमारी बॉडी के अंदर संचित यानी कि स्टोर्ड नहीं होता, जबकि विटामिन ए, सी और ई जो है ये हमारे शरीर में संचित होते हैं। विटामिन डी का स्टोरेज हमारी बॉडी के अंदर नहीं होता है और सूर्य के प्रकाश से हम इसको प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है, यानी कि हमारी सुरक्षा कौन प्रदान करता है? तो ये करता है विटामिन ए। विटामिन ए जो ये प्रतिरक्षा प्रदान करता है।
निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो एक्चुअली जल में घुलनशील विटामिन दो है, एक विटामिन बी भी है और एक सी भी है। तो यहाँ पर बी तो नहीं है तो विटामिन सी होगा। मैं आपको बता दूं कि विटामिन विलयशीलता के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है जल में विलय विटामिन और एक होता है वसा में विलय विटामिन। तो विटामिन बी और जो सी है ना, ये जल में घुलनशील विटामिन है, जबकि विटामिन ए, डी, ई, के और एच जो है वो वसा में घुलते हैं। तो आपसे यहाँ पर जल में घुलनशील विटामिन पूछे हैं तो वो है बी और सी। तो बी तो ऑप्शन में नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रातः कालीन धूप जो होती है यानी कि सनलाइट जो होती है, तो मानव शरीर में कौन सा विटामिन उत्पन्न करती है? काफ़ी आसान प्रश्न है, विटामिन डी। और विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। तो आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है कि सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन होता है, तो ये होता है विटामिन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों के यकृत यानी कि उसका जो लीवर होता है, उसके जो उसका जो तेल होता है ऑयल, उसमें किसकी मात्रा सबसे ज़्यादा होती है? तो मछलियों के यकृत तेल में विटामिन डी की मात्रा जो है वो सर्वाधिक होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैल्स कोल कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक नाम किसका है? तो मैंने बताया आपको विटामिन डी का नाम जो सी से चालू होगा यानी कि कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल जो है वो विटामिन डी का रासायनिक नाम है। विटामिन ई का केमिकल नेम पूछा है तो ये होता है सिंपल है टोकोफेरॉल। एक क्वेश्चन विटामिन से जरूर सभी एग्जाम्स में आता है तो आप अच्छे से इसको करिएगा। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो विटामिन ई जो होता है ना, उससे सेक्सुअल एबिलिटी आती है, यानी कि लिंग ग्रंथियाँ, यानी कि हमारी जो भी सेक्स ग्लैंड्स जो होती है उनके सामान्य क्रिया के लिए विटामिन ई जो है आवश्यक होता है और ये प्रजनन क्षमता का विकास करता है। और जिस व्यक्ति में विटामिन ई की कमी होगी उसकी प्रजनन क्षमता काफ़ी कम होगी। क्वेश्चन नंबर पचास है हमारा, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा एक रक्त के स्कंदन में कार्य करता है? तो रक्त का स्कंदन यानी कि ब्लड का जो थक्का जमता है वो विटामिन के के कारण होता है। ओके, अगला प्रश्न है, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो ये विटामिन के है। काफी आ, आसान सा प्रश्न है ये। अगला क्वेश्चन है हमारा बावन, निम्नलिखित में से कौन सी विटामिन की आवश्यकता खून के जमने में आवश्यक होती है? तो ये वही हो जाएगा वापस, विटामिन के की आवश्यकता होगी। और विटामिन ए का महत्वपूर्ण स्रोत इनमें से कौन सा है? तो गेहूं अंकुर का जो तेल होता है वो विटामिन ई का काफ़ी महत्वपूर्ण स्रोत होता है। दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो दांत जो होते हैं हमारे टिथ, उसमें कैल्शियम पाया जाता है, यानी कि कैल्शियम बहुत आवश्यक तत्व है दांतों में। और मैं आपको बता दूं कि दांत के ऊपर का जो इनेमल आवरण होता है कि चमकीला भाग है, ये सबसे कठोरतम भाग होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो ये एक्चुअली फ्लोरीन जो होता है ना, इससे दांतों में विकृति उत्पन्न हो जाती है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो ये पोटेशियम है, यानी कि के की पावर पॉजिटिव। पोटेशियम जो है ये हमारे हार्ट की जो धड़कन है उसको नियंत्रित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो जो सागर के जो महासागर समुद्र में जो खरपतवार उगते हैं वो आयोडीन का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? तो आयोडीन का जो सर्वोत्तम स्रोत है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शैवाल। मैंने अभी आपको बताया समुद्री खरपतवार जो आयोडीन का प्रमुख स्रोत होता है, तो शैवाल जो है समुद्र में ही उगते हैं, तो ये आयोडीन के भरपूर स्रोत होते हैं। उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में कौन सा तत्व आवश्यक होता है? तो ये कैल्शियम आवश्यक होता है। कैल्शियम का संकेत सी ए होता है और इसका परमाणु क्रमांक 20 होता है, ठीक है। उसका अगर अणुभार की बात करें तो वो 40 होता है। कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में से किस में होती है? तो कैल्शियम की जो आवश्यकता है वो एक्चुअली खून के जमने में, मांसपेशियों के कार्य करने में और हड्डियों के विकास, उपरोक्त सभी में कैल्शियम की आपको आवश्यकता पड़ती है। पालक के पत्तों में किसकी मात्रा अधिक होती है? तो वो आयरन की होती है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा, आयरन का संकेत एफ ई होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो ये हम पालक से प्राप्त करते हैं, क्योंकि इसी के अंदर एफ ई यानी कि लोहा सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, लोह आवश्यक है, यानी कि लोहा हमारे शरीर में क्यों आवश्यक है? एक्चुअली काफ़ी कार्य करता है ये हीमोग्लोबिन व रेड ब्लड सेल्स के निर्माण के लिए, सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए और शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए, यानी कि उपरोक्त सभी कार्य जो है वो लोहा करता है। निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है? तो एक्चुअली जो एप्पल होता है, सेब जो है वो लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है। किसमें भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है? तो जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल्स जो होती हैं, हरी सब्जियां जो होती है, उसमें लोहा भरपूर मात्रा में पाया जाता है। निम्नलिखित में से किस युग में को सही सुमेलित नहीं किया गया है? तो हम देखते हैं, थायमिन ये विटामिन बी का रासायनिक नाम है, तो इससे बेरी बेरी रोग होता है, बात सही है। एस्कॉर्बिक अम्ल विटामिन सी का रासायनिक नाम है और इससे स्कर्वी रोग होता है, ये भी सही है। और विटामिन के से रक्त जमता है, ये भी बात सही है। लेकिन विटामिन ए जो है यहाँ पे ये सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का आपका आपका आंसर हो जाएगा 66 का ऑप्शन नंबर सी, 66 का ऑप्शन नंबर सी सही होगा आपका, ठीक है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, लेकिन यहाँ पे वर्णांधता लिखा हुआ, तो ये एक हीमोफिलिक रोग है, ठीक है। वर्णांधता के अंतर्गत लाल और हरी वर्णांधता होती है, जिसमें व्यक्ति जो मिलते जुलते रंगों में विभेद नहीं कर पाता है। तो वर्णांधता एक हीमोफीलिया मतलब एक वर्णांधता जो है आनुवंशिक रोग है, तो ये वाला जो ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये विटामिन दिए गए हैं एक तरफ और एक तरफ रोग दिए गए हैं। तो विटामिन ए किससे, तो मैंने आपको बताया है कौन सा रोग होता है। विटामिन सी से ईजी है। सही सुमेलित पूछा है आपसे यहाँ पे, विटामिन और रोग के सामने सही सुमेलित कौन सा है? तो ए से तो रतौंधी होता है, तो यहाँ तो रिकेट से, ये तो डी से होता, गलत है ये। बी से बेरी बेरी सही है, और विटामिन सी यानी कि सेकंड और थर्ड वाला सही है, सेकंड और थर्ड का मैच सबसे सही किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 68 है हमारा, निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। तो सिंपल है ये, एनीमिया रोग जो होता है वो लोहे की कमी से होता है, ओके। सो इस क्वेश्चन का आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
एक ग्लास पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? तो एक गिलास पानी पीने से हमको जो एनर्जी मिलती है वो ज़ीरो यानी कि शून्य। पानी से हमको कोई कैलोरी नहीं मिलती है। सो सिक्सटी नाइन का आपका आंसर हो जाएगा शून्य। अगला प्रश्न है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मैसूर में। ओके, अगला प्रश्न है, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इससे प्रभावित होता है आंत। हमारी जो इंटेस्टाइन होती है वो टाइफाइड से सर्वाधिक प्रभावित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पेचिश रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ कौन सा है? तो जो पेचिश रोग होता है वो किस प्रोटोजोआ के द्वारा होता है? वो होता है एंट अमीबा हिस्टोलिका के द्वारा। आंखों की दूरदृष्टि दोष को की बीमारी किसके कारण होती है? तो दूरदृष्टि दोष का मतलब होता है दूर की वस्तु है तो हमको स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन नज़दीक की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। तो ये जो रोग होता है ये होता है नेत्र के जो गोलक हैं वो छोटे हो जाते हैं, यानी कि जो हमारी आईज होती है ना तो उसके जो गोलक काफ़ी छोटे हो जाते हैं, तो इसकी कमी से हमको दूरदृष्टि नामक बीमारी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, हैजा क्यों फैलता है? हैजा, हैजा जो होता है उसका कारण क्या है? तो एक्चुअली ये होता है जीवाणुओं के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा हैजा फैलता है। अगला क्वेश्चन है, एलिसा जांच किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है एड्स के लिए। ओके, तो कई बार आपसे एड्स का पूरा नाम भी पूछ लिया जाता है, जिसका पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम। ये एड्स की पहचान के लिए हम एलिसा टेस्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि एड्स के जो वायरस होते हैं उसको हम एचआईवी बोलते हैं, यानी कि ह्यूमन इम्यूनो वायरस। और ये जो वायरस होते हैं ये हमारे बॉडी के जो प्रतिरक्षा तंत्र है उस पर अटैक कर देते हैं, तो हमारे बॉडी का जो रक्षात्मक तंत्र खत्म कर देता है एचआईवी का वायरस, इसलिए ला इलाज है आज के समय में। तो एलिसा जांच जो है वो एड्स के लिए लगाया जाता है टेस्ट। केंद्रीय औषधि शोध संस्थान कहाँ पर है? तो ये संस्थान है एक्चुअली लखनऊ में। ओके, उत्तर प्रदेश लखनऊ में केंद्रीय औषधि शोध संस्थान। अगला है एवियन इन्फ्लुएंजा यानी कि बर्ड फ्लू विषाणुओं को निम्नलिखित से निरूपित किया जाता है। तो एक्चुअली जो बर्ड फ्लू होता है, एवियन इन्फ्लुएंजा जो है उसको किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो ये किया जाता है एच फाइव एन वन, यानी कि इसके कई नाम भी है, एच वन एन वन भी बोलते हैं इसको। तो एच फाइव एन वन जो है ये बर्ड फ्लू को निरूपित किया जाता है इसके द्वारा। 78 नंबर का हमारा प्रश्न है, दांतों के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या होता है? तो आपने देखा होगा टीवी में भी काफ़ी इसका एड आता है कि दांतों के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या मिलाया जाता है। तो एक्चुअली इस रोग को हम पायरिया बोलते हैं। ओके, तो इसके लिए मिलाया जाता है फ्लोराइड। ओके, तो उसकी कमी को पूर्ति करने के लिए फ्लोराइड मिलाया जाता है। तो मसूड़ों से जो खून निकलता है फ्लोराइड की कमी से ही निकलता है। खसरा यानी कि मीजल्स का जो रोग का कारक क्या है, यानी कि खसरा जो होता है वो जीवाणु विषाणु प्रोटोजोआ किसके द्वारा फैलता है? तो ये फैलता है एक्चुअली वायरस के द्वारा, वायरल डिसीज है खसरा। कैंसर के उपचार में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो कैंसर के उपचार के लिए जो हम प्रयोग करते हैं वो हम करते हैं कीमोथेरेपी का। तो कीमोथेरेपी के द्वारा कैंसर का उपचार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ब्लड कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो ब्लड कैंसर जो होता है उसको हम बोलते हैं एक्चुअली ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया जो है ब्लड कैंसर का ही एक प्रकार है। शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ का रोग हो जाता है? तो जब मानव शरीर का पेंक्रियास जो है वो अग्नाशय ढंग से काम नहीं करता है तो व्यक्ति को मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ रोग हो जाता है। मियादी ज्वर यानी कि टाइफाइड फीवर किस कारण होता है? तो ये होता है टाइफाइड फीवर जो ये जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के द्वारा होता है। 84 नंबर का प्रश्न है हमारा, टाइफाइड किससे पैदा होता है? तो टाइफाइड ये होता है सल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के द्वारा। तो 84 का आपका आंसर होगा option number D, Salmonella typhi के द्वारा टाइफाइड होता है। डेंगू बुखार किस रोगवाहक द्वारा संचारित होता है? तो ये होता है एक्चुअली एडिज एजिप्टी, ये मच्छर का एक प्रकार होता है एडिज एजिप्टाई जो होता है ये डेंगू के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Carbohydrate के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का एक प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो Carbohydrate के अलावा हमारे शरीर के अंदर जो ऊर्जा का स्रोत है वो है वसा, यानी कि फैट्स के द्वारा भी हम ऊर्जा को प्राप्त करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, बच्चों में अंगों की अस्थियां जो है मुड़ जाती है यदि उसके अंदर किसकी कमी होती है, तो किस विटामिन की कमी के कारण अस्थियां यानी कि हड्डियां जो है वो मुड़ जाती है? तो ये काफ़ी रिकेट्स रोग होता है विटामिन डी, तो रिकेट्स रोग जो हड्डियों से संबंधित है उसमें हड्डियां मुड़ जाती है। यूरिन यानी कि मूत्र के स्त्रवण को बढ़ाने वाली औषधि को हम क्या कहते हैं? तो एक्चुअली उसको हम कहते हैं डायूरेटिक। तो डायूरेटिक औषधियाँ जो है मूत्र के स्त्रवण को बढ़ाने में मदद करती है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर एक कॉलम दिए गए हैं, सूची एक और सूची दो, इसमें एक तरफ विटामिन की कमी से होने वाले रोग है और एक तरफ विटामिनों के नाम दिए हैं। तो विटामिन सी से तो होता है स्कर्वी, ठीक है, विटामिन ए से रतौंधी होता है और विटामिन डी से जो है वो रिकेट्स होता है, और रक्त अल्पता यानी कि जो एनीमिया का रोग है विटामिन बी ट्वेल्व से होता है। तो आप मिला लीजिए ए वाले का आंसर क्या है, तो ए का आपका आंसर हो जाएगा रतौंधी का सेकंड वाला, तो ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। ठीक है, यानी कि आपको सूची एक को सूची दो से मिलाना है, तो 89 नंबर का आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला भी कुछ इसी तरीके से है, आपको सूची एक और सूची दो दी गई है और उसमें बीमारी और उसके सामने उसकी जांच के बारे में कुछ लिखा हुआ है। ठीक है, तो आपको अगर नहीं भी पता हो लेकिन जो पता हो उसको आप पहले मिला लीजिए। एलिसा टेस्ट, तो ये पता आपको किसके लिए लगता है, एड्स के लिए, यानी कि ई वाले का जो ऑप्शन है वो फोर्थ होगा। तो ये देख लीजिए इसमें ऑप्शन में ये ये सेकंड और फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में, लेकिन आपका ये जो सी और डी तो हो ही नहीं सकता, तो आपके पास ऑप्शन कितने बचे, ए और बी। और देखते हैं और कौन कौन से हैं आपके ऑप्शन यहाँ पे।
तो विडॉल टेस्ट है, डिक टेस्ट है और ये टॉर्किनेट टेस्ट है। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि विडॉल टेस्ट जो लगता है ना वो टाइफाइड के लिए लगता है। ओके, और डिक टेस्ट जो है ये आपका स्कॉरलेट फीवर के लिए लगता है। ऑप्शन नंबर फाइव यहाँ पे सही होगा, ठीक है। और सी वाला जो है टॉर टॉर्निकेट टेस्ट जो है ये आपका डेंगू बुखार के लिए लगता है। और आर एच फैक्टर जो हम लगाते हैं ये आर एच फैक्टर जो है आपका गठिया के लिए लगता है। और एलिसा टेस्ट मैंने अभी आपको बताया है एड्स के लिए लगता है। तो एक तरफ आपको कुछ रोग दे रखे हैं और उसकी जांच के टेस्ट के दे रखे हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पानी के द्वारा नहीं होती है? तो पानी के द्वारा नहीं पूछी गई है, तो एक्चुअली फ्लू है ये पानी के द्वारा नहीं होती है, वायरल बीमारी, जबकि टाइफाइड, हैजा और अमीबियस ये पानी के द्वारा होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है? तो पोलियो एक्चुअली क्या है? तो ये सिंपल है, वायरल है ये पोलियो, और पोलियो वैक्सीन की खोज शॉल्क नामक वैज्ञानिक ने की थी। निमोनिया रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये करता है फेफड़े को, ये बच्चों में होता है ठंड के कारण, तो निमोनिया रोग से फेफड़ा जो है वो प्रभावित हो जाता है। मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है? तो ये एक्चुअली है फाइलेरिया की। तो फाइलेरिया जो है ये मादा क्यूलेक्स मच्छर फाइलेरिया रोग की वाहक होती है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछा गया, रक्त का थक्का बनाने में इनमें से कौन सा विटामिन जो है वो मदद करता है? ये मैं बता चुका हूँ आपको, विटामिन के है। लुकेमिया ये कैंसर का प्रकार है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है, किसकी? तो एक्चुअली इसमें सबसे ज़्यादा जो है हमारे श्वेत रक्त कोशिकाएं यानी कि जो ब्लड सेल्स होती है, वाइट ब्लड सेल्स, उसकी असाधारण बढ़ोतरी इसमें हो जाती है। मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज़ जो होते हैं वो क्या होते हैं? तो एंटीबॉडीज़ जो होते हैं ना वो प्रोटीन्स होते हैं। पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है? तो पीलिया जो होता है काफ़ी घातक बीमारी है ये, तो ये होता है यकृत यानी कि लीवर में, ओके, इसमें लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक है? तो संक्रामक रोग जो है वो आपका डिफ्थेरिया है, ठीक है। और फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का हम डिस्कस करेंगे, वो है हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन आपका, शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? तो शरीर के अंदर लोहे की कमी से जो है ना रक्तहीनता, ठीक है, यानी कि एनीमिया नामक रोग हो जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे इस वीडियो के सौ क्वेश्चंस, और जो बचे हुए क्वेश्चंस जो है बाकी एक सौ पंद्रह पोषण एवं स्वास्थ्य टॉपिक के अंतर्गत कुल मैं आपके लिए दो सौ पंद्रह बहुविकल्पी प्रश्न लेके आऊँगा, ओके। तो ये पार्ट वन था, तो इसमें मैंने आपके लिए सौ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। इसका पार्ट एक और लेके आऊँगा मैं, पार्ट सेकंड, उसमें हम टोटल जो है वो एक सौ पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है आपके लिए, और वर्ग दो और तीन में एक काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका ये पोषण एवं स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ एंड न्यूट्रिशन। तो इसके काफ़ी बहुविकल्पी अच्छे प्रश्न मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ आप कमेंट्स करके बताइएगा, और जितना हो सके आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। और इस पूरे वीडियो की Pdf file के लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर जाकर के आप Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही।